राजस्थान के अरावली की पहाडियों में इस्तित एक सिव मंदीर जिसे परशुराम महादेव गुफा मंदीर के नाम से जाना जाता है ऐसा माना जाता है कि भगवान विष्णु के छटे अवतार स्री परशुराम जी ने खुद अपने कुलाडी यानी फरशे से इस गुफा मंदीर का निर्मान किया इस पवित्र इस्थान को राजिस्थान का अमरनाद भी कहा जाता है क्योंकि परशुरामजी की तपस्या से परसंद होकर महादेर सिवलिंग के रूप में यहाँ पर इस्तापित हुए गुफा के अंदर एक सिवलिंग है यह एक स्वयम भू सिवलिंग है पहाड़ी पर बसे इस गुफा मंदीर तक पहुंचने के लिए 500 शीडियों का सपरतय करना परता है सिवलिंग के बारे में कहा जाता है कि इस पर स्यक्रो लिटर जल चडाने पर भी उसे आत्मसाथ कर लेता है जल उसमें समा जाता है क्योंकि इसमें चिद्र है जबकि दूद चड़ाने पर वह चिद्र में नई समाता है इसका कारण आज तक लोगों के लिए एक रैशिय बना हुआ है स्रावन मार्स में यहां मेला लगता है जिसमें अनेक सरदालू, भगवान सीव और परसुराम जी को नमन करने आते हैं